और मेरे चटोरों कैसे है अब सभी कोई इडली बहुत ही पसंद रहती है मतलब चाहे वो नौर्ट में हो या साउथ में इस्ट में हो या वेस्ट में आज हम लोग बनाते है इडली नौर्मल तरीका नहीं है यह मैं मानता हूँ यानि हिदरबाद में ऐसे नहीं बनती है इडल इस बहुत ही सिंपल है फिर भी मैं निचल लिस्ट कर दूँगा तो वह जरूर पढ़ लेना अब शुरू करते हैं बनाना हम लोगी रवा इडली यानि सूजी एक बोल में मैंने लिया है डेड़ कप सूजी नौर्मल वाली सूजी है महीन वाली नहीं है इसमें मैं डाल इसको एकदम कड़ा भी नहीं रखना एकदम पानी जैसा भी नहीं रखना तो एक दो चमबस ज्यादा दही डालनी पड़े या कम डालनी पड़े तो मिला लेना आपके हिसाब से एंड में आपको कुछ ऐसा दिखना चाहिए अब इसको क्या करेंगे हम लोग रख देंगे आदी घंटे के लिए तब तक है ना अपने इडली के बरतन में तेल लगा लेते हैं आपके पास अगर इडली का बरतन नहीं हो तो चिंता बिल्कुल ना करें मुझे बताईए मैं आपके साथ एक और वीडियो शेर करता हूं जिसमें हम लोग इडली बनाएंगे बिना इड इडली स्टीम करने के लिए तो यह इडली का ही कुकर है उसमें मैंने पानी डालकर धग दिया है लगबार आधी घंटे बाद आप देखो के तो यह मतलब थोरा कड़ा हो जाएगा यानि सूजी जो है सारा पानी सोस लेगी धाई से और फूल जाएगी बिल्कुल ऐसी होनी चाहिए है अब हम लोग इसमें पानी डालकर थोरा पतला कर लेंगे आपने कभी इडली का बैटर देखा हो तो वैसा रखना है नहीं देखा हो तो अभी देख लो बिल्कुल ऐसा रखना है इस बैटर को इस इडली को फुलानी के लिए दो तरीके है या तो आप इनो यूज़ कर सकते हो या सोडा यूज़ कर सकते हो दोनों में से कुछ भी यूज़ कर सकते हो सोडा यूज करोगे तो समझे एना आपको 3-4 टीस्पून यानि 5 चमच यूज करना है और अगर इनो यूज करोगे तो 1.5 चमच इनो यूज करना है यानि 1.5 स्याचे इनो ढालने के बाद आपको एक चीज का दिहान रखना है कि एक ही तरफ से इसको मिलाना है दोनों तरफ से अटे में और फटाफर फट इडली की ट्रे में ढाल देना है तो मैंने सब तयार कर लिया है और पानी भी उबल गया अब तक तो इस इडली की ट्रेस को सब को कुकर के अंदर डाल देते है और बंद कर देते है इडली स्टीम करने के लिए शूर में 5 मिनिट तक मीडियम हाई फ्लेम पर रखेंगे उसके बाद फ्लेम को कम कर देंगे और 10 मिनिट तक पकाएंगे तो लगबग 15 मिनिट लगते है इडली स्टीम होने में तो देखो मेरे चटरो इडली बन करते यार है अब इसको निकालेंगे हम लोग कुकर से और 2-3 मिनिट ठंदा होने देंगे और आपको चेक करना है कि इडली बनी है नहीं बनी तो एक तुत्प है एकदम साफ निकलती है बिना कुछ चिपके और अगर आप एकदम गरम गरम निकाल देते हो तो बहुत बार चांस रहता है कि आपकी इडली ट्रे में चिपक जाए तो दो मिनट ठंदा होने दीजिए आप गरम गरम ही सर्फ कीजिए इडली को ठंदा पूरा ना होने 20 होने के बाद इडलीए ट्रें से नीकाल सकते हो चम्मत से मायने नीकाले यह निकाल सकते हो और सॉफ्टमस देखनी है आपको यह देखिए कितनी विकर नोगकी इडली इसको कैसे भी दबा कर देख सकते हृँ आप दर माले Колे बिल्कुल सॉफ्ट टेस्टी ही बनी है सर्फ करते हैं फटाफट मैंने तो भई सर्फ किये सांबर और चटनी के साथ तो नॉर्मल वाली मेरी घर में सांबर बनती है और साथ में नारिल की चटनी है इडली तो बनकर तयार है यह बहुत ही टेस्टी लगती अगर आप इसे ना अलम चटनी के साथ सर्फ करें तो लेकिन आप आप नारल की चेटनी की साथ भी कर सकते हो लम चेटनी और सांबर यह तीन चीज़े सांबर हो जाए तो बहुत अचा लगता है यह वीडियो में इतना ही next episode में देखता हूं जाह तक सांबर बनाता हूं आप सभी के लिए मिलते हैं अगले वीडियो में वीडियो रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक जरूर दबाना और सब्सक्राइब करना कुकिंग शुकिंग हिंदी को बाई हैपी कुकिंग